हेलो दोस्तो मैं हूँ अमित, स्वागत करते हूँ आप सभी का आपके इस YouTube Channel Knowledge Noor में दोस्तो मेरे कई सारे वीवर नहीं जानना चाहा है कि कोई लोको पैलट निर्धारी समझ से पहले ट्रेन को प्लेटफॉर्म पर ला सकता है कि नहीं तो आज के वीडियो में हम इसी के बारे में डिसकस करेंगे और जानेंगे कि इसके क्या रूल और रेगुलेशन है और लोको पैलट ऐसा कर सकते हैं कि नहीं दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा किसी भी ट्रेन के लिए किसी पर्टिकुलर इस्टेशन पर आने और जाने का एक निर्धारी समय पहले से फिक्स होता है उसी के अनुसार ट्रेन आती है और जाती है लेकिन अगर लोको पैलट ट्रेन को तेज गती से चलाए तो वह समय से पहले स्टेशन पर पहुंच सकते हैं पर ऐसा होता नहीं है क्योंकि रेल गाड़ी का संचालन मुख्य रूप से स्टेशन मास्टर और ट्रैफिक कंट्रोलर के निर्धेशा अनुसार होता है कोई भी गाड़ी किसी स्टेशन पर तब तक नहीं चल सकती जब तक कि उसे ग्रीन सिगनल ना दिया जाए और जब ट्रैन स्टेशन से निकलती है तो अगले स्टेशन पर पहुँचने का एक मीनिमम समय निर्धारित होता है अगर उस मिनिमम निर्धारी समय से पहले कोई भी ट्रेन अगले स्टेशन पर पहुंसती है तो उसके लोको पैलट के खिलाफ ओभरी स्पीड के लिए जाज भी हो सकती है क्योंकि उसने यात्रियों की जान जोखी में डाल कर ट्रेन को चलाया है और उसे समय से पहले प्लेटफॉर्म पर ला दिया है इसलिए कोई भी लोको पैलट गाड़ी को तेजगती से चला कर निर्धाय समय से पहले प्लेटफॉर्म पर नहीं ला सकता दोस्तों अब आप कई सारे लोगों के मन में या सवाल जरूर आ रहा होगा कि ऐसा कई बार देखने को मिलता है कि टाइम से पहले कुछ ट्रेने प्लेटफॉर्म पर आ जाती है दोस्तों ऐसा तभी होता है जब कुछ ट्रेन को जरूरत से अधिक टाइम मार्जिन दिया गया हो जैसे कि माल लिजिए किसी ट्रेन के लिए स्टेशन A से स्टेशन B के बीच यात्रा का समय 30 मिनट हो लेकिन A से B के बीच 40 मिनट का समय निर्धारित किया गया हो वहाँ पर ट्रेफिक वगरह को लेकर तो ऐसे में गाड़ी कभी-कभी समय से पहले प्लेटफॉर्म पर आ सकती है जिसे इस्टेशन मास्टर रिसीब करते हैं लेकिन वहाँ से वो अपने निर्धारित समय पर ही खूलेगी इस तरह से देखा जाए तो गाड़ी का सारा कंट्रोल इस्टेशन मास्टर और ट्रैफिक कंट्रोल के हाथ में होता है लोको पालट बस उनके आदेश का पालन करते हैं उमीद करते हैं इंडियन रेल वेज के लोको पालट और ट्रेन से रिलेटेड ये जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी अगर आई होगी तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजेगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजे आज के इस वीडियो से इतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो में थेंक यू फूर वाचिंग फ्रेंड्स